दर्जी की शॉप पे मैं आई हूँ और मुझे कुछ कपड़े जो हैं वो स्टिच करवाने हैं। अस्सलाम वालेकुम। आसिफ भाई हैं?
आसिफ भाई की काम
आसिफ भाई को किया था ना मैंने फ़ोन। आसिफ भाई तो आजकल गायब ही हैं, कोई काम उसी टाइम थे कि नहीं?
पता नहीं आपने किस टाइम फ़ोन किया।
मैंने अभी तकरीबन पंद्रह बीस मिनट पहले की थी, कहते मैं बाहर हूँ।
जा रहा है।
अच्छा चलें। अच्छा इसको जो है ना आसिफ भाई एप्लिक करके लगाना है, ठीक है ना, इसके ऊपर ये ये वाला इसका डिज़ाइन बना हुआ है। अच्छा इसके दामन पे भी कोई आसिफ भाई कर देना, बारीक सी ऑफ वाइट चिकन लेस नहीं होती, शटल लेस जो होती है, लिख दो ना तुसी ना
बटन बाहर गए। हेलो। हाँ जी। दुकान दे। गाहक आए खड़े ने गाहक आए खड़े अच्छा दामन दे ट्रोज़र ते लैस।
नहीं, इसके इसका कह रही हूँ ना, इसके ट्राउज़र के ऊपर भी कर दीजिएगा एंड पे ना।
चलो चूर की लगा ठीक है।
इसका मैंने बोला ना ट्राउज़र थोड़ा वो लूज स्टाइल का नहीं होता आजकल जो चला हुआ, बेल टाइप हो या वो स्ट्रेट वाला, तो आ, कोशिश कीजिएगा आसिफ भाई इसकी जो शर्ट है ना वो भी थोड़ी ए लाइन शेप में नहीं आएगी, हाँ थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा ना।
बेल बेल हम्म। ए लाइन बन गई। ठीक है जी।
ए लाइन करके ना तो शर्ट के चौक और दामन पे आप ऑफ वाइट कलर की चिकन वो शटल कॉक लेस होती है ना आजकल जो बारीक वाली, वो लगा लें, ठीक है।
लैस ठीक है।
और मेरे ख्याल में बाजू पे भी फिर वही आ जाएगी और ट्राउज़र के एंड्स के ऊपर आ जाएगी, ठीक है।
ठीक है जी।
ये हो गया। ये भी शिलिंग करना है, मैंने नहीं किया, टाइम नहीं था।
बस ठीक।
इसकी ये येलो वाले की जो है ना इसके साथ ये वाली है, यही है ना,
हसन चाह चाह दोस्त कर दी दुकान पे।
और इसको भी शिलिंग करना है दोनों को, टू पीस को, ठीक है। और इसके भी ट्राउज़र पे कोई प्लीट्स वगैरह बना दीजिएगा। ट्राउज़र बहुत ज़्यादा फिटेड फिटेड वाले ना हो ना, ये लॉन के हैं तो थोड़ा लूज़ हो मतलब इनका।
इसको लैस लगाऊँ?
ट्राउज़र को हाँ शर्ट पे तो ये है ना इसकी दी हुई है उन्होंने,
नहीं शर्ट को। ये तो दामन की है चाकों पे।
और गले पे भी लगेगी ना,
चाकों पे गले की तो है गले की पे है ना।
गले की फिर आप ये खाली आप दामन पे कह रहे हैं लगाने को, हाँ आ, पाइपिंग कर लेना, या फिर अगर दामन पे आती है।
नहीं ये गले पे लगेगी और चाकों पे क्या लगाऊँ?
ये सना सफीनास का है मोजलिन, तो ये जो है ना इसके ऊपर भी ये गला है, हाँ ये पीछे से इतनी मशीन के, हाँ ये गला ऊपर आएगा ना इसके, ठीक है, फ्रंट पे गला आ जाएगा।
ये वाला है। ठीक है।
और आज भाई डिज़ाइन देखिए इसने कितना अच्छा बनाया है इन्होंने, ये शटल लेस नीचे लगा के ये लूप्स भी बनाए हैं।
ये दामन पे पूरी नहीं आता है वो जो बॉर्डर है ना ये दामन का पूरा नहीं आता।
हाँ
हाँ है बस।
बस बॉर्डर आएगा तो बॉर्डर के नीचे लेस, हाँ अगर शटल मिलता है ना मैचिंग में लगा दें, चलो तो ये वाली कलर तो मिल गई तो ठीक है लगा दें, वरना।
हम्म नीचे लेस लगा दो शटल वाला। या डाई करानी पड़ेगी। हाँ। मिल गई तो मैं देखेंगे
और टेलर की तरफ मैं आई थी, टेलर की तरफ कपड़े वगैरह कुछ स्टिचिंग करवाने हैं तो ड्रॉप किए हैं। और अब मैं आ रही हूँ अपनी अम्मी के घर। ये भी एक बहुत अच्छी बात होती है, अगर आपके इन लॉज और आपके पेरेंट्स का घर करीब हो तो बड़ा इजी हो जाता है आना जाना। तो मैंने सोचा कि मैं आई ही हूँ तो लगे हाथों में यहाँ से भी हो जाऊँ, डोर बंद कर दूँ। शादी वाले घरों में आना जाना और ये सारे सिलसिले जो है वो लगे रहते हैं। बच्चे अभी साथ नहीं थे तो मैंने सोचा कि मैं खुद ही आके तो एक दो काम है वो कर जाऊँ। अच्छा, अभी हम लोग आए हैं गिफ्ट्स वगैरह लेके और ये हम लोग पैक करवा रहे हैं। आ, मैं और मेरी सिस्टर जो हम लोग लेकर आए हुए हैं गिफ्ट्स अपने साथ। ग्लोइश हमारे यहाँ पे है, लोकल एक डेकोरेटिव शॉप है, वो हर किस्म की आपको गिफ्ट्स वगैरह जो है वो डेकोर करके देते हैं। तो जो गिफ्ट्स मैं लेकर आई हूँ वो मैं इस बड़ी बास्केट में करवा रही हूँ अपनी भाभी के लिए, और इसमें जो है वो भाई की जो गिफ्ट्स हैं वो उसमें हो रहे हैं। चलो भाई आ जाओ, आप जितनी देर ये तैयार करें भाई तो हम लोग आगे से होके आते हैं। यहाँ पे देखें जी, मनाल ने अपनी टोपी जो है ना सर से उतार दी है और अब वो प्लास्टिक को सर पे लेके <laughs> घूमी जा रही है। मिनाल, मिनाल, मीनू इधर देखो, मीनू ये देखो, ये देखा मीनू ने, मीनू ने प्लास्टिक जो है अपने सर पे चढ़ा रही है <laughs> कैप उतारने के बाद। बच्चे जो है अक्सर इसी तरह से करते हैं। मीनू, मीनू, मूसा आप साइड पे हो जाओ। मीनू, मीनू।
जी तो जनाब, ये हमारी एक्टिविटीज़ जो है ना, मल्टीपल किस्म की एक्टिविटीज़ आजकल चल रही हैं। ये सारी एक्टिविटीज़ मेरी अम्मी के घर भी हो रही हैं, हमारे इन, मेरी इन लॉज जहाँ मैं ठहरी हुई हूँ वहाँ पर भी हो रही हैं, क्योंकि आजकल हम सब इकट्ठे हैं और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है सबको। और बस अम्मी की तरफ से जब मैं घर वापस आई हूँ तो साथ ही मैं और भी बहुत सारे गिफ्ट्स जो हैं वो लेकर आई हूँ। ये सब वो ड्रेसेस हैं जो मेरी सिस्टर्स ने और मेरी अम्मी ने मेरे लिए ख़रीदे हुए हैं एज़ अ गिफ्ट, और वो आज उन लोगों ने मुझे दे दिए हैं, क्योंकि ये तकरीबन सारे ही अनस्टिच हैं ड्रेसेस और इनको मुझे अब स्टिच करवाना है। और मेरी सिस्टर ने मेरे लिए बेडशीट भी ख़रीद के रखी हुई थी कॉटन की, सो बहुत शुक्रिया उन सब का कि इतना प्यार भी मिला और ये सारे जो कपड़े हैं वो भी गिफ्ट में मिले हैं। चूँकि अभी यहाँ पे सर्दी का सीज़न है तो विंटर की तो बहुत अच्छा स्टफ़ मार्केट में इस वक्त सेल्स पे भी अवेलेबल है, बट लॉन बहुत कम अवेलेबल है, तो उन्होंने मेरे लिए लॉन के भी काफ़ी सारे ड्रेसेस लेके रखे हुए हैं, क्योंकि उनको पता ही है कि हमारे यहाँ बोट्सवाना में गर्मी ज़्यादा रहती है तो हमें लॉन ज़्यादा यूज़ होती है वहाँ पे। खैर जनाब, अब ये नेक्स्ट डे की क्लिप शेयर कर रही हूँ। नेक्स्ट डे फिर हमारा एक बाज़ार का विज़िट था, तो हमने सोचा क्यों ना जी टेन मरकज़ जाया जाए और हमें कुछ छोटी छोटी शॉपिंग करनी थी, छोटी छोटी चीज़ें थी। तो बस यहाँ पे यही है कि मार्केट जाने के लिए ना ट्रैफिक जो है उसको भी कंसिडर करना पड़ता है। बहुत ज़्यादा जो है ना हर वक्त ही यहाँ पे ट्रैफिक होती है ह्यूज किस्म की, चाहे आपने पिंडी जाना है चाहे आपने इस्लामाबाद जाना है, तो बस दोनों ही शहरों का ये हाल है कि हर वक्त आपको ट्रैफिक ही मिलेगी। और बस इसी तरह से यहाँ पे जो है ना सिलसिला है और लोग यूज़ टू हो चुके हैं। शायद हमें थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है या हमारे लिए इतना ज़्यादा यूजुअल किस्म की रूटीन से हट के चीज़ होती है ये। यहाँ पे मेरी सिस्टर को हेयर कलर भी चाहिए थे, तो वो अपने लिए कोई हेयर कलर यहाँ पे पसंद कर रही थी और मुझसे भी मशवरा ले रही थी साथ में कि कौन सा हेयर डाई जो है ना वो इस्तेमाल किया जाए, इस दफ़ा कौन सा शेड अप्लाई किया जाए। खैर हेयर डाई तो हमने चॉइस कर लिया। उसके बाद आपको पता ही है कि चटपटा और चटखारा किस्म की चीज़ें खाने का जिन लोगों को शौक़ होता है ना वो रह नहीं सकते। तो खैर मुझे तो बहुत ही पसंद है ये लोकल मार्केट्स, स्ट्रीट फूड और चाट, चने और दही भल्ले, इस किस्म की चीज़ें, समोसे, पकौड़े। और साथ साथ में मैं ये फ्रूट स्टॉल और वेजिटेबल स्टॉल भी देख रही थी। बहुत ही ज़्यादा फ्रेश किस्म की सब्जियां और फ्रूट यहाँ पर अवेलेबल थे। लोकल बाज़ार में ना शॉपिंग करने के मज़े अलग हैं, वाइब्स अलग हैं, चीज़ें बहुत रीज़नेबल कॉस्ट पे भी आपको मिल जाती हैं और खाने पीने की चीज़ें टेस्टी भी बहुत होती हैं। जो लोकल स्ट्रीट फूड का मज़ा है ना वो आपको बड़े से बड़े रेस्टोरेंट पे भी नहीं मिलेगा। खैर यहाँ पे समोसों वाला जो स्टॉल था वहाँ पे हमने अपने लिए फ़्रेश समोसे उनको बोला था कि हमें फ्राई करके दें जितनी देर में हम बाकी शॉपिंग करके आते हैं। तो हमें चाहिए थे बच्चियों के लिए कुछ खुसे और ये पाकिस्तानी ट्रेडिशनल एक तरह की जूते हैं जो यहाँ पर पहने जाते हैं। जो लोग नहीं जानते उनके लिए एज अ इंफॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ। तो ट्रेडिशनल खुस्से यहाँ पे जनाब बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत मिलते हैं पाकिस्तान में। तो ये हम एक लोकल चूँकि मार्केट में शॉपिंग कर रहे थे तो ये खुद से मुझे बहुत ही रीज़नेबल लगे और काफ़ी अच्छे डिज़ाइन थे इनके पास। इस्लामाबाद में आपको जो है ना शॉपिंग करते हुए काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ें भी मिलती हैं, लेकिन यहाँ पे ये खुस्से बहुत रीज़नेबल थे। आपको शायद सुन के यकीन ना आए कि पाँच सौ रुपये में सिर्फ ये खुस्से की जोड़ी अवेलेबल थी। तो हमने जनाब बच्चियों ने एक दिन किसी इवेंट में खुस्से भी पहनने थे, सो हमने उनके लिए यहाँ से वो खुस्से बाय कर लिए। और इतनी देर में जनाब ये समोसे वाले जो भाई थे, इनके पास गरम गरम समोसे भी रेडी थे और हम वापस आए खुस्से ख़रीद के, तो इन्होंने हमारे लिए समोसों की प्लेट भी बना दी और चाट की प्लेट भी बना दी, जो कि हमने खड़े खड़े वहीं पर उनके स्टॉल के बाहर इंजॉय की चटनी डाल के। और यकीन माने मैंने <laughs> खैर उस वक्त तो मैंने बड़ी इंजॉय की, मज़े से खा पी लिया। नेक्स्ट डे मुझे जो है ना फ़्लू और मेरे गले में ख़राश शुरू हो गई थी और फ़्लू भी हो गया था और हल्की सी कफ भी स्टार्ट हो गई थी, तो जो कि अभी तक मैं ना काफ़ी इस तरह का ही सीन चल रहा है मेरा, इतना इतना ज़्यादा आराम नहीं आया। लेकिन खैर ये मज़े हमें ओवरसीज़ में कहाँ मिलते हैं। तो जैसा कि मैंने पिछले व्लॉग में भी कहा कि मैं बीमारी को ज़्यादा ना खातिर में नहीं लाती हूँ, तो इसी तरह मैं खाने पीने और चटपटी करारी चीज़ों को भी इंजॉय करना आ, अपना फ़र्ज़ समझती हूँ। चाट और समोसे इंजॉय करने के बाद हम एक लोकल कारपेट शॉप पे आए थे। जी टेन मरकज़ में ये कारपेट शॉप है। हमें आ, मेरी सिस्टर को एक रग चाहिए थी एक रूम के लिए अपने, तो वो देखना चाह रही थी कि जो कलर्स जो कलर कॉम्बिनेशन उनको चाहिए क्या वो यहाँ अवेलेबल है कि नहीं। So she was looking for that carpet और रग। और इतने टाइम पे हमने और भी समोसे ले लिए हुए थे, कुछ हमने वहाँ खड़े होके एंजॉय किए, कुछ हम साथ लेकर आए। तो मैं और मेरी बेटी बैठ के जो है ना वो समोसे भी साथ साथ में इंजॉय कर रहे थे। उम्मीद करती हूँ कि आजकल जो व्लॉग आप सबके साथ मैं शेयर कर रही हूँ आप सबको पसंद आएंगे और आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको मेरे आजकल पाकिस्तान सीरीज़ के जो व्लॉग्स हैं वो कैसे लग रहे हैं। आ, शादी के इवेंट्स जो हैं स्टार्ट हो चुके हैं। आजकल हम डेली अपनी अम्मी की तरफ कोशिश करते हैं ढोलकी नाइट करें और ऑल्दो के बाज़ारों से थके हुए आते हैं और बहुत ही टफ किस्म का स्केड्यूल है, लेकिन फिर भी हल्ला गुल्ला तो बनता ही है। तो बस लास्ट में आप सबके साथ मैं इंशाल्लाह ढोलकी के कुछ क्लिप्स भी शेयर करूँगी। और नेक्स्ट डे जनाब जी टेन मरकज़, हाँ जी जी टेन मरकज़ के बाद नेक्स्ट डे हम लोग खाला जान के घर गए थे, उनसे मुलाकात करनी रहती थी। सो यहाँ पर जब हम आए तो कज़न हमारी ने हमें रोक लिया और हमारे लिए बड़े ही मज़ेदार से दही बल्ले उन्होंने घर पे बनाए। ऑल्दो कि मेरे गले में हल्की सी ख़राश थी और मुझे थोड़ा सा अच्छा फील नहीं हो रहा था अपना हेल्थ का स्टेटस, लेकिन फिर भी मैंने ये यमी से दही बल्ले बहुत इंजॉय किए क्योंकि वो बहुत अच्छे, बहुत मज़े के दही बल्ले बनाती है।
और ये यमीदा यमी यमी से जो दही बल्ले है खाने के बाद हम लोग अपनी अम्मी की तरफ आए थे, क्योंकि मेरे भाई और भाभी बच्चे उसी दिन ऑस्ट्रेलिया से पहुँचे थे, तो हम लोग उनको मिलने के लिए आए थे। आ, आते साथ ही हमने बता भी दिया था कि खाला जान के घर से हम चाय पी कर आए हैं, लेकिन फिर भी मेरी अम्मी ने हमारी एक ना सुनी और हम सबको भी चाय के दस्तरखान पे दोबारा से बिठा लिया। खैर सर्दी में तो जितनी भी चाय पी जाए उतनी ही कम होती है, और वैसे भी मेरे गले में हल्की सी खराश थी तो मैंने भी चाय का एक कप ले ही लिया। तो उम्मीद करती हूँ आज का शेयरिंग, आज का वीडियो आप सबको पसंद आएगा। और आखिर में आप सबके लिए छोड़े जा रही हूँ कुछ ढोलकी नाइट के क्लिप्स। अल्लाह हाफिज़।
ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਚਾਅ ਸੀ, ਇਹ ਹੱਥ ਸਾਡੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਵੇ, ਆਪੇ ਹੱਥ ਸਾਡੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਵੇ। ਤੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਤੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਇਹੋ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ, ਸੋਨੇ ਦੀ ਨੱਥ ਲੈ ਕੇ। ਆਜਾ ਓ ਬੇਲੀਆ, ਓ ਬੇਲੀਆ, ਓ ਬੇਲੀਆ। ਬਣੜੇ ਦੇ ਕਹਿਣਾ ਨੀ ਖ਼ਿਆਲ ਮੇਰੇ ਬਣੜੇ ਦੇ, ਮੱਥੇ ਤੇ ਚਮਕਣ ਵਾਲ ਮੇਰੇ ਬਣੜੇ ਦੇ।